What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस हम लोग आ गए हैं हमारे एक ऐसे टॉपिक पे जो कि डिबेंचर्स में और शेयर्स में कॉमन है, राइट। हम लोग बात करने जा रहे हैं Issue of Shares या फिर Issue of Debentures for consideration other than cash. ये टॉपिक 100% आपके एग्जाम में आएगा, 99% भी नहीं बोल रहा मैं, 100% आपके एग्जाम में आएगा। तो बहुत ही शानदार तरीके से इसको एक बार देख लो, इसको एक बार समझ लो, और इसके अंदर मैं जितनी भी चीजें तुम लोग को कराऊंगा तुम्हें बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और तुम बहुत आसानी से कर लोगे। तो जाओ जाके फटाफट से कमेंट सेक्शन में पहले अटेंडेंस लगा दो और इस टॉपिक को मेरे साथ साथ तैयार कर लो। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। चलो भाई जल्दी जल्दी से फटाफट से लिख दो, Issue of Shares या फिर Debentures for consideration other than cash. Sir इसका मतलब क्या है? Issue of Shares और Debentures for consideration other than cash, cash का मतलब क्या है? देखो बच्चों एक बात समझो, आप जब भी कोई एसेट खरीदते हो तो आपको पेमेंट करना है, है ना। अब जरूरी तो नहीं है कि आपके पास कैश अवेलेबल होगा, कभी-कभी होता है, कभी-कभी नहीं भी होता। तो अगर आपके पास पैसा है तो, तो आप पैसा दे दोगे, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फिर आप क्या दोगे? आप कोई एसेट दे सकते हो, है ना, आप कोई बिल लिख के दे सकते हो, राइट। या फिर कई बार कंपनीज क्या करती है, अपने शेयर्स दे देती है उस एसेट के बदले में, या फिर अपने डिबेंचर्स दे देती है, क्योंकि शेयर हो या डिबेंचर हो बिक के कैश में कन्वर्ट तो हो ही जाएगा। तो सिक्योरिटीज भी कंपनीज ऑफर कर देती हैं वेंडर्स को जब हम उनसे कोई एसेट खरीदते हैं। तो इसके अंदर बच्चों सबसे पहली चीज जो आपको समझनी है वो तो क्या है कि दो चीजें हो सकती हैं भैया। दो चीजें क्या, या तो आप एसेट खरीदोगे फॉर परचेज ऑफ एसेट, ठीक है, या फिर आप खरीदोगे for purchasing a running business, या फिर आप एक बिजनेस खरीदोगे। तो दो चीजें हैं बच्चों, या तो आप कोई एसेट खरीदोगे for purchase of an asset, या फिर आप एक रनिंग बिजनेस खरीदोगे। तो देखो अगर तुमने एक एसेट खरीदा तो क्या एंट्री होनी चाहिए? अगर आप एक एसेट खरीदते हो, बहुत बेसिक एंट्री है, आप इलेवेंथ से करते आ रहे हो, asset account debit to vendor. Sir vendor कौन होता है? जिससे आप एसेट खरीद रहे हो, है ना। तो उस वेंडर का यहां पे नाम आ जाएगा कि भैया इसको इतना पैसा देना है। अगर बच्चों आप एक रनिंग बिजनेस खरीदते हो, चलता चलाया बिजनेस खरीदते हो, तो ये बात ध्यान रखना कि उस बिजनेस में कुछ एसेट्स भी होंगी, कुछ लाइबिलिटीज भी होंगी, है ना। तो उस बिजनेस की वैल्यू कैसे निकलती है? सारे एसेट्स को कर दो debit, assets account debit टू लाइबिलिटीज, सारे लाइबिलिटीज को कर दो क्रेडिट, टू वेंडर। ये जो आप वेंडर में लिखते हो ना बच्चों, इसको हम बोलते हैं परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन का मतलब होता है कि आपने उस बिजनेस का कितना वैल्यू लगाया है, परचेज कंसिडरेशन। ओके, अब सपोज करो कि एसेट्स हैं सौ रुपए के, लेट सपोज एसेट सौ रुपए के हैं बच्चों और लाइबिलिटीज है बीस रुपए की। तो अगर एसेट सौ रुपए के हैं, लाइबिलिटीज बीस रुपए की हैं, तो बिजनेस बना अस्सी रुपए का। किसी भी बिजनेस की नेट वर्थ निकालनी हो कि ये कितने का है, तो वो एसेट माइनस लाइबिलिटीज से निकलती है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखो, अगर एसेट सौ रुपए के हैं, बीस रुपए की लाइबिलिटी है, तो अस्सी रुपए की वर्थ का बिजनेस बना है ना। और आपने डील करी सेवेंटी में, आपने कितने में डील करी? सेवेंटी में। आपने बोला भैया मैं तो सत्तर रुपए दूंगा इसके, राइट। तो मुझे बताओ आप अस्सी वाला बिजनेस सत्तर में खरीद रहे हो, आपको दस रुपए का फायदा है या नहीं है? दस रुपए का फायदा है ना। कोई भी कैपिटल नेचर का प्रॉफिट हो, ये दस रुपए का फायदा इज अ कैपिटल नेचर का प्रॉफिट। कोई भी कैपिटल नेचर का प्रॉफिट हो, उस कैपिटल नेचर के प्रॉफिट को हम क्या करते हैं, उसको हम डालते हैं बच्चों कैपिटल रिजर्व में। आपने शेयर्स में भी पढ़ा है। तो कभी भी डिफरेंस इधर आ रहा हो ना, देखो सौ इधर नाइनटी, तो ये पैसा जाएगा कैपिटल रिजर्व में। टू कैपिटल रिजर्व कितना? टेन। चला गया बच्चों, ठीक है या नहीं है? तो अगर डिफरेंस आ रहा हो क्रेडिट साइड में, दिस इज अ बैलेंस, तो उसको आप कैपिटल रिजर्व में डाल दोगे। बट अगर डिफरेंस इधर आया ही नहीं सर, फिर क्या करेंगे? देखो सपोज ऐसा हो जाए, अरे चल जाए यार, लेफ्ट हैंड से चलोगे, लेफ्ट हैंड से चल जाओ ना भाई, आज तो इरेजर नहीं चलेगी मेरे हाथ से, मुझे ऐसा लगता है। <laughs> देखो जी, अब कई बार ऐसा हो सकता है बेटा एट्टी रुपीज का बिजनेस बना और आपने बोला भैया इसके तो सौ रुपए देंगे। आपने कितने में तय कर लिया? बीस की लाइबिलिटी थी और सौ रुपए में तय हो गया। अब देखो इधर वन ट्वेंटी आ गया, इधर सौ आ रहा है। इसका मतलब ये है कि अस्सी रुपए के बिजनेस के आप सौ क्यों दे रहे हो, बीस किस चीज के दे रहे हो? तो बीस जो बच्चों आप एक्स्ट्रा दे रहे हो वो दे रहे हो उसकी गुडविल के। तो डेबिट में डिफरेंस आता है तो हम लिखते हैं गुडविल, गुडविल डेबिट ट्वेंटी। तो देखो वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी आ गया। ये गुडविल भी बैलेंस में ही निकल रहा है। तो ध्यान रखना बच्चों, हम लोग जब ये एंट्रीज पास करते हैं तो हमारे पास मेन एंट्री तो ये है, asset debit to liability to vendor, ये एंट्री मेन है। फिर हमारे पास डिफरेंस या तो डेबिट साइड में आएगा, इसको हम बोलते हैं गुडविल डेबिट, या फिर डिफरेंस क्रेडिट साइड में आएगा, इसको हम लोग बोलते हैं कैपिटल रिजर्व। तो हमारे पास बच्चों जी ये एंट्री बनती है assets to liabilities to vendor. Difference अगर डेबिट में आया तो उसको गुडविल बोलना है, क्रेडिट में आया तो उसको कैपिटल रिजर्व बोलना है। ओके डन सर, ये तो हमें समझ में आ गया। यहाँ पे एसेट खरीदा है, यहाँ पे पूरा पूरा बिजनेस खरीदा है। अब आती है बारी इनका पेमेंट करना। जब बच्चों इनका पेमेंट करना है, अब आती है कि भैया हमें पेमेंट करना है, तो जब पेमेंट करना है तो पेमेंट की क्या एंट्री हो सकती है?
अब जो आप पेमेंट कर रहे हो बच्चों वो भी दो तरीके से कर सकते हो, या तो आप शेयर्स दे सकते हो या फिर आप डिबेंचर्स दे सकते हो। मतलब दे तो आप कैश भी सकते हो, लेकिन हमारे टॉपिक का नाम ही ये है कि हमने पैसा नहीं दिया, हमने शेयर दिए हैं या डिबेंचर दिए हैं, ठीक है। तो अगर हमने शेयर्स दिए हैं तो एंट्री क्या बनती है? एंट्री बनती है vendor debit to share capital. भाई हमने शेयर्स दे दिए, vendor debit to share capital, सीधा सीधा शेयर दे दिए। लेकिन शेयर तो बच्चों प्रीमियम पे भी हो सकते हैं, है ना। तो फिर एंट्री क्या बनती है अगर शेयर प्रीमियम पे हुआ तो एंट्री बनेगी vendor account debit to share capital to security premium, ठीक है। अब यहां पे बच्चों कितनी अमाउंट आएगी प्रीमियम में, कितनी अमाउंट आएगी शेयर कैपिटल में, उसके लिए आप नंबर ऑफ शेयर्स कैलकुलेट कर लेना। नंबर ऑफ शेयर्स कैसे निकलता है? Total amount payable, total amount payable divided by value of share. Share कितने का है, ठीक है। अगर 10 वाला 12 में है तो 12 लिखना, 10 वाला 10 में है तो 10 लिखना, मतलब जितने में भी है वो लिखना, ठीक है। तो अगर पार पे शेयर्स दिए तो ऐसा आएगा vendor to share capital, premium पे दिए तो ये एंट्री बनेगी vendor to share capital to security premium. ऐसे ही बच्चों अगर डिबेंचर दे दिए तो सर क्या एंट्री बन जाएगी? Vendor account debit to debenture. लो जी, शेयर दिए तो शेयर कैपिटल लिखना है, डिबेंचर दिए तो डिबेंचर लिखना है। सर अगर डिबेंचर प्रीमियम पे हुए, डिबेंचर भी प्रीमियम पे होते हैं, हाँ हो सकते हैं। Vendor account debit to debenture to security premium. Sir debenture discount पे भी हो सकते हैं क्या? यस, शेयर डिस्काउंट पे नहीं हो सकता बच्चों, डिबेंचर डिस्काउंट पे हो सकता है। डिबेंचर का मतलब है लोन, तो ऐसा हो सकता है कि मैंने आपको जब डिबेंचर इशू करे तो आपसे लिए हों 80 और मैं वापस आपको 100 रुपए दूंगा, तो डिस्काउंट पे भी हो सकता है। तो उसकी एंट्री क्या बनती है? यहाँ पे तो उसको एसेट के बदले में दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी एंट्री क्या होगी? Vendor account debit discount debit to debenture. Premium फायदा होता है इसलिए हमेशा क्रेडिट होता है, डिस्काउंट नुकसान होता है इसलिए हमेशा डेबिट होता है। सही है बच्चों। तो vendor to debenture, vendor to debenture to security premium, vendor debit, discount debit to debenture. Okay, अब हम क्या निकालेंगे? Number of debentures. Sir number of debentures कैसे निकलते हैं? सेम ऐसे ही, total amount payable Divided by value of debentures. जितना भी आपने टोटल अमाउंट देना है divide by value of debentures. तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास एंट्रीज हो जाती हैं अगर हमने वेंडर को शेयर्स दिए हैं या फिर डिबेंचर्स दिए हैं। ले लो जल्दी से स्क्रीनशॉट, फिर हम सीधा क्वेश्चंस पे चलते हैं। डन सर, आओ जी सबसे पहले सवाल से चालू करते हैं। क्वेश्चन में क्या लिखा है देखो, क्वेश्चन में लिखा हुआ है X limited purchased a business of Y limited for rupees nine lakh. X ने वाई का बिजनेस खरीदा और कितने में खरीदा, नाइन रुपीज में खरीदा, ठीक है, और वादा करा कि मैं आपको शेयर्स दूंगा इसके बदले में, ठीक है, payable in fully paid shares, shares दे रहा है वो। तो सबसे पहले बिजनेस खरीदा, बिजनेस की कोई लाइबिलिटी है नहीं, तो बस एसेट्स लिख रहा हूं मैं, इस तरीके से लिख रहा हूं, sundry assets debit to Y limited, है ना। कितने के खरीदे, नौ रुपए के। लो सर, अब वाई लिमिटेड को पैसा कैसे देना है, Y limited debit, first part में तो लिखा हुआ है shares are issued at par और दूसरे में लिखा हुआ है एट प्रीमियम, तो एक तो हो जाएगा Y limited debit to share capital, है ना, ये तो ए पार्ट में हो जाएगी, ये सेम रहेगी, और बी पार्ट में हो जाएगी Y limited debit to share capital to security premium, Y limited debit to share capital to security premium. अब पार पे तो बच्चों नाइन लाख नाइन लाख सीधा सीधा लिख दो, पार पे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, नौ लाख देने थे, नौ लाख के शेयर्स दे दिए, बात खत्म। प्रीमियम पे फंसता है इंडिविजुअल बच्चा। देखो अब यहां तो नौ लाख आएगा, अब सर कितना प्रीमियम कितना कैपिटल कैसे लिखें, तो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, हम लोग कैलकुलेट करेंगे number of shares. Sir number of shares कैसे आएगा, अमाउंट पेबल जो पैसा देना है, कितना पैसा देना है, नौ lakh, divided by the value of share. Sir value of share कितनी है, देखो पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे है, तो शेयर तो दस रुपए वाला है, दस रुपए वाला पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे, तो साढ़े बारह का हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव का हो गया, दस रुपए पे पच्चीस परसेंट इज टू पॉइंट फाइव नो। चलो बताओ सर नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे अब हमारे पास, नौ lakh upon twelve point five, seventy two thousand shares आ गए, सेवेंटी टू थाउजेंड शेयर्स आ गए बच्चों। दस रुपए का शेयर कैपिटल है, ढाई रुपए का प्रीमियम है, तो सेवेंटी टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, सेवेंटी टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ तो आ जाएगा सात लाख बीस हजार और यहाँ आ जाएगा एक लाख अस्सी हजार। तो देखो बस आपको सिंपली मल्टीप्लाई करना है और आपका काम हो जाएगा।
ठीक है जी, परफेक्ट हो गया। तो अगर पार पे दिए तो सीधा सीधा लिख दो, प्रीमियम पे दिए तो नंबर ऑफ शेयर्स निकालने हैं आपको। ओके, देखो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, एक सवाल और करेंगे। डन सर। आओ बच्चों, अब तुम्हें मैं ये कराता हूं। देखो, Tulip Limited issued 50,000 shares of 10 each credited as fully paid to promoter for their services. It also issued 30,000 shares of 10 each credited as fully paid to underwriters for their commission. हाँ जी, अब देखो बच्चों, कई बार ना इस तरीके का क्वेश्चन भी आ जाता है कि टुलिप लिमिटेड ने 50,000 शेयर्स दिए किसको? प्रमोटर्स को। जब भी बच्चों प्रमोटर्स को शेयर देने हो, ओके, तो फिर आप इसको क्या बोलते हो? इनकॉर्पोरेशन कॉस्ट। ध्यान रखना, प्रमोटर्स को कभी भी शेयर देने हैं तो उसको क्या बोला जाएगा? इनकॉर्पोरेशन कॉस्ट। ठीक है, तो उसकी एंट्री क्या होती है? उसकी एंट्री होती है incorporation cost account debit to किसको देने हैं? प्रमोटर को। ये ड्यू कर दिए और फिर हम देंगे तो promoter debit to share capital. लो सर, ऐसे करते हैं। ठीक है, कितने शेयर्स हैं बच्चे? पचास हजार शेयर हैं, दस रुपए का एक है, तो पांच लाख रुपए के शेयर्स हो गए। लो sir, incorporation cost debit to promoter, promoter debit to share capital. ठीक है, आगे लिखा हुआ है it also issued thirty thousand shares as fully paid to the underwriter for their commission. Underwriter को दिया उनके कमीशन के लिए, तो कमीशन के बदले में फिर पैसा नहीं दिया, शेयर दिया, तो इसमें क्या बनेगी? अंडरराइटिंग कमीशन डेबिट। ये खर्चे हैं बच्चों, है ना, तो सारे एक्सपेंसेस तो डेबिट ही होते हैं, राइट। किसको दे रहे हो? अंडरराइटर को, to underwriter and underwriter debit to share capital. Thirty thousand into ten, तो ये आ जाएगा थ्री लाख और यहां पे भी थ्री लाख। सही है बेटा जी। तो देखो दिस इज हाउ हम एंट्री करते हैं। अगर आपने प्रमोटर को दिए तो इनकॉर्पोरेशन कॉस्ट याद रखना, अगर आपने अंडरराइटर्स को दिए तो अंडरराइटिंग कमीशन याद रखना। Underwriting commission debit to underwriter, underwriter debit to share capital. पहले ड्यू करते हैं फिर पे करते हैं, पहले ड्यू करते हैं फिर पे करते हैं। ओके, लो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो सर।
डन हो गया। चलो भाई अब यहां देखो, Oh my God, Prince Limited purchased a running business from Queens Limited. इस बार बच्चों रनिंग बिजनेस खरीदा है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सावधान इंडिया सवाल लिख लेना। प्रिंस लिमिटेड ने एक रनिंग बिजनेस खरीदा क्वीन लिमिटेड से for a sum of rupees thirty lakh, तीस लाख रुपए में, तीस लाख रुपए is purchase consideration, payable forty percent by cheque and the balance by issue of fully paid shares. ठीक है, कुछ पैसा चेक से दिया, कुछ पैसे के लिए शेयर्स दिए हैं at a premium of twenty percent, बीस परसेंट के प्रीमियम पे। अब रनिंग बिजनेस खरीदा है बच्चों तो बिजनेस की एसेट्स भी हैं और लाइबिलिटीज भी हैं, है ना। अब अगर एसेट्स और लाइबिलिटीज भी हैं तो हमें तो ये देखना है भैया कि कितने में तय हुआ। बुक वैल्यू ये है, एग्रीड वैल्यू ये है, तो एंट्री हमेशा एग्रीड वैल्यू से होती है, जितने में तय हुआ है, जितने में सौदा हुआ है। सौदा तो इतने में हुआ सर। चलो सबसे पहले तो हम यही काम करते हैं, बिजनेस खरीदने की एंट्री करते हैं, पेमेंट की तो बाद में करेंगे। बिजनेस खरीदने की एंट्री क्या है बच्चों, सारे assets to liabilities to vendor, तो एसेट डेबिट करते हैं, building, plant machinery, stock, debtor, cash, तो building debit, plant machinery debit, stock debit, debtor debit, cash and bank debit, to creditors, जो क्रेडिटर का पैसा होगा, and to Queen. Queen Limited कौन है, जो हमारा वेंडर है। ओके चलो भाई, बिल्डिंग कितने में एग्री हुई, सोलह लाख में, प्लांट मशीनरी पांच लाख रुपए में। ठीक है जी, सोलह लाख की बिल्डिंग, पांच लाख का प्लांट एंड मशीनरी, स्टॉक कितने में हुआ, एक सौ बीस परसेंट पे, तो चार लाख का एक सौ बीस परसेंट, चार लाख पे ट्वेंटी परसेंट जोड़ू तो अस्सी हजार रुपए, तो फोर एट्टी, फोर एट्टी पे ही हो गया। Debtor subject to provision for doubtful debts at पांच परसेंट, पांच परसेंट का डाउटफुल डेट्स हटा दो, तीन लाख में से डाउटफुल अगर हम हटा दें, तीन लाख पे पांच परसेंट हटाएंगे तो पंद्रह हजार हटेगा, तो टू एट्टी फाइव के आपके डेटर्स हो गए, है ना। उसके बाद बच्चों कैश एंड बैंक तो वन ट्वेंटी जितना है कैश तो उतने में ही जाएगा, उसमें क्या है। क्रेडिटर बच्चों दो लाख वाले वन एट्टी फाइव में हुए। लो जी सर, अब मुझे ये देखना है कि सर बिजनेस का नेटवर्थ कितना बैठता है। एसेट्स और लाइबिलिटीज मैंने सारे लिख दिए। बिजनेस के अगर मैं एसेट्स देखूं तो सोलह लाख प्लस पांच लाख प्लस चार लाख अस्सी हजार plus two eighty five thousand plus one twenty thousand minus one eighty five thousand, अट्ठाईस लाख रुपए का बिजनेस बैठता है बच्चों। इसके मैंने एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज करे तो अट्ठाईस लाख रुपए का बिजनेस बैठ रहा है। आप कितना पे कर रहे हो? आप पे कर रहे हो तीस लाख रुपए। आप पे कर रहे हो बच्चों तीस लाख रुपए। तो सर अट्ठाईस वाले बिजनेस का तीस दे रहे हैं, तो दो लाख रुपए फालतू किस चीज के दे रहे हैं? वो है गुडविल। ओके, तो यहाँ पे गुडविल भी डेबिट हो जाएगा, गुडविल डेबिट दो लाख रुपए। सही है। अगर कंफ्यूज हो जाओ तो इधर का टोटल करना और ये सब माइनस कर देना, तो डिफरेंस यहाँ आ जाएगा। डिफरेंस डेबिट में आए तो गुडविल, क्रेडिट में आए तो कैपिटल रिजर्व, ठीक है ना। डन सर, ये तो हो गया। ओके, अब क्या करना है? अब क्वीन लिमिटेड को पैसा देना है। ये क्वीन लिमिटेड को पैसा भी दे देते हैं जी। क्वीन लिमिटेड डेबिट कितना? तीस लाख रुपए में डील हुई थी। चेक से भी दिया था कुछ, forty percent by a cheque, चालीस परसेंट तो बच्चों चेक से दे दिया, तो टू बैंक तीस लाख का फोर्टी परसेंट विल बी बारह लाख, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो बारह लाख रुपए तो हमने चेक से दे दिए। जो बाकी बचे वो शेयर्स दिए हैं सौ रुपए वाले ट्वेंटी परसेंट के प्रीमियम पे, यानी बाकी बचा हुआ पैसा शेयर्स से दिया, तो to share capital to security premium. अब सर शेयर तो सौ रुपए का है, इस पे प्रीमियम बीस परसेंट यानी ट्वेंटी रुपीज का है। अब कितना कितना नंबर ऑफ शेयर्स निकाल लो, तो नंबर ऑफ शेयर्स कैसे निकलेगा? अमाउंट पेबल, इसका कितना पैसा देना है, तीस में से बारह तो दे चुके हैं बच्चों, तीस में से बारह तो दे चुके हैं, तो अट्ठारह बचे, एटीन लैक्स डिवाइडेड बाय सौ रुपए का शेयर ट्वेंटी परसेंट के प्रीमियम पे वन ट्वेंटी। देख रहे हो, तीस में से बारह दे चुके हो, है ना, तो अट्ठारह बचा, एटीन लाख डिवाइडेड बाय वन ट्वेंटी, पंद्रह हजार शेयर्स आ जाएंगे बाबू, पंद्रह हजार शेयर्स, पंद्रह हजार से मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह हजार इंटू सौ फिफ्टीन लाख और पंद्रह हजार इंटू बीस three lakh. This is how हमारे पास ये रनिंग बिजनेस खरीदने की एंट्री होती है। तो शेयर्स में बच्चों मैंने आपको रनिंग बिजनेस की एंट्री भी कराई, देखो ऐसे होती है, बिजनेस खरीदा, पहली एंट्री में डिफरेंस देख लेना, गुडविल या कैपिटल रिजर्व, फिर उसका पेमेंट करा, कुछ बैंक से दे दिया, कुछ शेयर से दिया प्रीमियम पे, है ना। और हमने एक नॉर्मल एसेट खरीदने की एंट्री भी करी, अगर हमने प्रमोटर को शेयर दिए, अंडरराइटर को दिए तो कैसे करना है वो भी करी। अब इसके बाद हम चलते हैं डिबेंचर्स की तरफ कि सर अगर डिबेंचर दिया तो एंट्री कैसे होगी, है ना। आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर चलते हैं हम डिबेंचर्स पे। चलो सर अब देखते हैं कि अगर डिबेंचर का क्वेश्चन आ गया यहीं पे तो कैसे करेंगे। देखो क्वेश्चन आना तय है इस टॉपिक का, क्वेश्चन तो 100% आना ही आना है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं बहुत अच्छे तरीके से इसको समझ लो, प्रैक्टिस कर लो और तुम्हारे पक्का हो जाएंगे चार से छह नंबर, ठीक है।
B limited purchased building worth rupees three lakh, plant worth rupees two eighty, furniture worth rupees twenty thousand from C limited for a purchase consideration of six thirty. लो जी, बी ने सी लिमिटेड से कुछ ये चीजें खरीदी हैं। क्या क्या खरीदा है? बिल्डिंग तीन लाख रुपए की होगी, करो डेबिट। जो भी आपने खरीदा है डेबिट करो, एसेट सारे डेबिट होते हैं। बिल्डिंग खरीदी, प्लांट खरीदा, फर्नीचर खरीदा, building debit, plant debit, furniture debit. और भी कुछ है? नहीं सर, तीन लाख, तीन लाख रुपए की तो बिल्डिंग है, ओके, और टू एट्टी का प्लांट है, ठीक है सर। फर्नीचर कितने का है? ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का फर्नीचर है, ओके। तो तीन लाख और तीन बीस, तीन बीस और दो अस्सी, चार बीस, पांच बीस, छह लाख रुपए के एसेट्स हो गए। छह लाख के एसेट्स बच्चों आप लोग सिक्स थर्टी में खरीद रहे हो। छह लाख के एसेट्स कितने में खरीद रहे हो? सिक्स थर्टी में। टू, क्या नाम है इसका? Building plant furniture from C limited to C limited for rupees six thirty. अब अगर आप ध्यान से देखो, इधर तो छह लाख ही है, इधर छह लाख तीस हजार है, तो डिफरेंस किधर आ रहा है? डेबिट साइड में आ रहा है। तो तीस हजार रुपए फालतू किस चीज के दे रहे हो सर? तीस हजार रुपए दे रहे हैं गुडविल के, गुडविल डेबिट। डिफरेंस अगर डेबिट में आ रहा है तो गुडविल है, ओके। छह लाख की जगह आप छह तीस दे रहे हो। अब पेमेंट कैसे करी? By issuing nine percent debentures. बच्चों ये nine percent is the rate of interest, जिसका इस क्वेश्चन से कोई भी लेना देना नहीं है। इस परसेंटेज का यूज तभी होगा जब इंटरेस्ट की एंट्री करनी होगी, अदरवाइज कभी नहीं होगा चैप्टर में। डिबेंचर दिए सौ रुपए वाले, सबसे पहला पार पे, फिर तो बहुत सिंपल है। अगर पार पे दे दिए तो C limited debit to debentures six thirty six thirty, बात खत्म, ठीक हो गया। सिक्स थर्टी में डील हुई थी। दूसरा बोल रहा है डिबेंचर दिए पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे, तो C limited debit to debentures to security premium. अब सर डिबेंचर कितने वाला है? डिबेंचर तो सौ रुपए वाला है। सौ वाला डिबेंचर बाबू ट्वेंटी फाइव के प्रीमियम पे, इसका मतलब ट्वेंटी फाइव में है ना। तो सर अब तो हमें नंबर ऑफ डिबेंचर्स निकालने पड़ेंगे, क्योंकि उसके बिना तो अमाउंट ही नहीं भर पाऊंगा। Number of debenture is amount payable, कितना अमाउंट देना है? Six thirty divided by one twenty five, क्योंकि डिबेंचर्स कितने के हैं? वन ट्वेंटी फाइव के हैं। चलो जी, six thirty divided by one twenty five, five zero four zero debentures आ गए। तो five zero four zero into hundred, five zero four zero into twenty five, five zero four zero into hundred तो आ गया पाँच लाख चार हजार, और 5040 इंटू ट्वेंटी फाइव आ गया वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। तो आपके पास ये आ गया पूरा छह लाख तीस हजार रुपए आपने इसको पे कर दिए डिबेंचर जो प्रीमियम पे थे। ओके, अब तीसरे में देखो, ये इंपॉर्टेंट है, सावधान इंडिया, इसको ध्यान से करेंगे। Debentures were issued at a discount of ten percent. Sir दस परसेंट के डिस्काउंट पे, तो फिर हम क्या करेंगे, C limited debit, discount on debentures debit to C limited debit, discount debit to debentures. अब देखो बच्चों, सौ रुपए का डिबेंचर है, राइट, सौ रुपए का डिबेंचर है, दस रुपए का डिस्काउंट हो गया, नाइन्टी हम लोग इसको दे देंगे। अब आ जाएगा नंबर ऑफ डिबेंचर्स फिर से, sir number of debentures six thirty divided by ninety, क्योंकि इस बार सर नाइन्टी से क्यों किया, क्योंकि डिस्काउंट पे था बच्चों, डिस्काउंट है ना दस परसेंट का, तो सौ में दस कटेगा, six thirty divided by ninety, सात हजार डिबेंचर्स आ गए। कितने आ गए, सेवन थाउजेंड। तो सेवन थाउजेंड इंटू नाइन्टी, देखो सिक्स थर्टी इसके तो पूरे हो गए, सेवन थाउजेंड इंटू टेन, सत्तर हजार ये हो गए, सेवन थाउजेंड इंटू हंड्रेड, सात लाख ही हो गए। तो हमारे पास जो एंट्री बन जाती है वो ये बन जाती है, C limited debit, discount debit to debentures. सही हो गया बेटा। तो दिस इज हाउ आप एंट्रीज पास करते हो। अगर डिबेंचर पार पे है तो ऐसे, प्रीमियम पे है तो ऐसे, डिस्काउंट पे है तो ऐसे। देखो कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम है, कॉन्सेप्ट में एक पैसे का भी फर्क नहीं है, बस वहां पे शेयर था या डिबेंचर है। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि स्मार्ट वर्क करा करो, उस चैप्टर में फिर इस पे क्यों टाइम लगाना है, अभी साथ में खत्म करो इसको। ओके, लो स्क्रीनशॉट, चलो फटाफट से एक सवाल और करेंगे। डन सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फटाफट से करना है बच्चे, करना चालू कर दिया करो, अब तुम्हें आ गया है, अब तुम लोग इंटेलिजेंट हो, करना शुरू करो। चलो, वीनस लिमिटेड ने एसेट्स लिए दस लाख रुपए के और लाइबिलिटी ली वन एट्टी की केन्स लिमिटेड की। कितने में ली वो बात की बात है, पहले एसेट्स ली और लाइबिलिटीज ली। चलो assets account debit to liabilities, इसकी नेटवर्थ निकालेंगे। एसेट्स कितने के हैं, टेन लाख रुपीस के, लाइबिलिटीज कितने की हैं, वन एट्टी रुपीस की। तो टेन लाख में से वन एट्टी जाएगा तो कितना आएगा, एट ट्वेंटी, आठ लाख बीस हजार इसकी नेटवर्थ आ गई। और आप कितने में ले रहे हो, टू केन्स। सर हम तो ले रहे हैं इसको सात लाख साठ हजार रुपए में। अरे वाह, आठ लाख बीस हजार वाला बिजनेस सात लाख साठ हजार रुपए में ले रहे हो, तो फायदे में ले रहे हो तुम तो, तुम्हें तो मजा है, तुम्हें तो प्रॉफिट हो गया। प्रॉफिट हुआ तो उसके लिए क्या एंट्री करोगे बच्चों, क्या बोलोगे, टू कैपिटल रिजर्व।
कितना प्रॉफिट हुआ? साठ हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया, ठीक है या नहीं है? सिक्सटी थाउजेंड का प्रॉफिट हो गया। डेबिट में से क्रेडिट माइनस करा मैंने बस। ओके चलो सर, अब पैसा देना है। Venus Limited issued 9% debentures of 100 each at a discount of 5% in full settlement of the consideration. आपने डिस्काउंट पे डिबेंचर्स दिए सर, डिस्काउंट पे डिबेंचर्स दिए तो फिर क्या होगा? हम लोग बोलेंगे Keynes Limited debit, discount debit to debentures. Keynes Limited debit, discount debit to debentures. अब सर डिबेंचर कितने का है? 100 वाला, कितने डिस्काउंट पे? 5% पे, तो 100 पे 5 का डिस्काउंट 95 यहां जाएगा। नंबर ऑफ डिबेंचर्स आप लोग निकाल लोगे। अमाउंट पेबल कितना है? 760, इतने में ही तो लिया था बिजनेस, डिवाइडेड बाय 95, 100 वाला 5 के डिस्काउंट पे, 760 डिवाइडेड बाय 95, 8000 डिबेंचर्स आ गए बच्चों, 8000 डिबेंचर्स, तो 8000 इंटू 100 8 लाख, 8000 इंटू 5 40,000 और 8000 इंटू 95 7,60,000। देखो ये हमने पेमेंट कर दी। ठीक हो गया बेटा जी, सही है। नीचे लिखा हुआ है जनरल एंट्री पास करो। ऑल्सो वीनस लिमिटेड जितने भी कैपिटल लॉसेज है वो फर्स्ट ईयर में ही राइट ऑफ कर देता है। राइट ऑफ का मतलब अपनी बुक्स में से पी एंड एल में डाल देता है, बुक्स में से हटा देता है। तो सिंपल है, डिस्काउंट डेबिट हुआ था ना 40,000, तो हम लिखेंगे statement of P and L debit, statement of profit and loss debit. P and L के डेबिट में लिखोगे ना सारे expenses losses, to discount on issue of debentures. ठीक है जी, कितना था? 40,000 रुपए का ये लॉस था हमारे पास। लो सर, सही है। तो देखो फिर से अब शेयर की जगह डिबेंचर इशू कर दिया भाई, कुछ भी इशू करे एंट्री सेम है। ठीक है, लो स्क्रीनशॉट। आओ जी, आज का अंतिम सवाल, और ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको कराया है अभी, है ना। देखो रनिंग बिजनेस खरीद रहा है, अब तुम इसको खुद करो, ज्यादा से ज्यादा खुद से करने की कोशिश करो। नीरज लिमिटेड ने बिजनेस खरीदा बच्चों अजय एंटरप्राइजेस का फर्स्ट अप्रैल पे। क्या क्या एसेट्स और लाइबिलिटीज उसने लिए? देखो बिल्डिंग है, प्लांट है, स्टॉक है, रिसीवेबल्स है, क्रेडिटर है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है, है ना। तो आप क्या करोगे, पहले तो यही एंट्री करोगे, building debit, plant and machinery debit, stock debit, trade receivables debit, to creditors, to outstanding expenses, सारे एसेट्स डेबिट, सारी लाइबिलिटीज क्रेडिट, टू अजय।
टू अजय, ठीक है। अब देखो जरा कितनी बुक वैल्यू थी, उससे हमें मतलब नहीं है, हमें तो एग्रीड देखनी है। पैंतीस आठ चार चार, पैंतीस आठ चार चार, पैंतीस आठ चार चार। क्रेडिटर्स कितने के हैं? तीन लाख रुपए के हैं। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कितने के हैं? एक लाख रुपए के हैं। अब आप नेटवर्थ देख लो बिजनेस की कितनी आई सर, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और एट फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री और फोर फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन और फोर फिफ्टी वन, फिफ्टी वन माइनस फोर, फिफ्टी वन में से फोर अगर मैं हटा दूं, ठीक है, फिफ्टी वन में से अगर मैं फोर हटा दूं तो फोर्टी सेवन का बिजनेस बना, है ना। बिजनेस की नेटवर्थ कितनी आई, जो नेटवर्थ आई, चल जा यार, फोर्टी सेवन लाख रुपीस की आई। ओके, अब देखते हैं लिखा गया है, it was decided to pay for purchase consideration as सात लाख थ्रू चेक। लो जी, इसने पेमेंट कैसे दी? अजय डेबिट टू बैंक, कुछ तो चेक से दिया, ठीक है, सात लाख रुपए तो चेक से दिए, और जो बाकी बचा हुआ पैसा है वो इसने दिया इशू ऑफ रुपीज दो लाख नौ percent debentures of twenty each at a premium of twenty five percent. Okay, ठीक है, ये रुपीज नहीं होगा बच्चों, यहाँ से रुपीज प्लीज इग्नोर करना, रुपीज नहीं है। अगर रुपीज आ जाता है ना तो वो तो सीधा अमाउंट है, ठीक है, अगर कभी रुपीज लगा हुआ हो तो वो नंबर ऑफ डिबेंचर्स नहीं है, वो अमाउंट है। यहाँ पे रुपीज नहीं है, ओके, आप ऐसे पढ़ो। बाकी उसने डिबेंचर दिए हैं बच्चों, और वो भी प्रीमियम पे, ठीक है, तो to debenture to security premium. अब डिबेंचर कितने वाले हैं? बीस रुपए का डिबेंचर है और पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे, तो बीस रुपए का डिबेंचर है, पच्चीस परसेंट का प्रीमियम यानी पांच रुपए का हो गया, है ना। बीस रुपए का डिबेंचर है, उसका पच्चीस परसेंट कितना? पांच रुपए। मल्टीप्लाई करो आप नंबर ऑफ डिबेंचर्स से, कितने? दो लाख डिबेंचर्स हैं, तो दो लाख इंटू पांच, दो लाख इंटू पांच कितना बैठता है? दस लाख। और दो लाख इंटू बीस कितना बैठता है? चालीस लाख। इसका मतलब आप उसको कितना पैसा दे रहे हो? आप उसको सत्तावन लाख रुपीस दे रहे हो, है ना। देखो सात लाख ऐसे, चालीस डिबेंचर के, दस प्रीमियम के, तो आप उसको दे रहे हो सत्तावन लाख, राइट। सत्तावन लाख रुपए दे रहे हो, जबकि बिजनेस की नेटवर्थ सत्तावन थी। तो जिस बिजनेस की नेटवर्थ सत्तावन है, आप उसको सत्तावन क्यों दे रहे हो? दस लाख रुपए किस चीज के दे रहे हो? दस लाख दे रहे हो बच्चों गुडविल के। तो यहाँ पे डिफरेंस दस लाख का आ जाएगा। यहाँ पे हम डेबिट करेंगे गुडविल, गुडविल डेबिट दस लाख रुपए।
तो ये एंट्री बनती है। अब देख रहे हो, इस बार उसने परचेज कंसिडरेशन आपको बताई ही नहीं थी, आपको उसने बोला इतना इतना दिया, आप खुद देख लो क्या परचेज कंसिडरेशन बैठेगी। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है। तो आपको हर तरीके का सवाल करने की हैबिट होनी चाहिए बच्चों। हर तरीके के क्वेश्चन के लिए आपको रेडी रहना है कि आपसे कुछ भी पूछे आप उसका जवाब दे पाओ फटाफट से, सही है। तो दिस इज हाउ बेटा जी हमारे पास ये क्वेश्चंस होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, Issue of Shares या फिर Issue of Debentures for consideration other than cash. I hope आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। इसकी खूब प्रैक्टिस करनी है। आज अपने शेयर्स और डिबेंचर्स वाली किताब खोलो और उसमें ये टॉपिक जहां आपको दिखाई दे उसकी प्रैक्टिस कर लो। जितना भी क्वेश्चन हो तुम आसानी से कर पाओगे, right. Thank you so much guys for joining in. बस दो दिन की बात और सारी चीजें हम लोग कर लेंगे और बहुत अच्छे से हमारे सारे ही चैप्टर्स रिवाइज हो जाएंगे। I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.